तो दोस्तों, आपने mutton curry तो बहुत देखे होंगे, तो मैं आज बना रहा हूँ mutton curry, एकदम देसी स्टाइल mutton curry. इसमें मैं आलू भी ऐड किया हूँ। आप लोग देख पा रहे होंगे mutton gravy को कितना यम्मी और टेस्टी लग रहा है। तो आज हम लोग बनाते हैं, चलिए शुरू करते हैं इस रेसिपी को। तो पहले मैं मटन ले आऊँ, मटन में ऐड कर रहा हूँ सॉल्ट। पहले मटन को हम मैरिनेट करते हैं, उसमें ऐड कर रहा हूँ रेड चिली पाउडर। ये काश्मीरी वाला चिली है जिसमें अपने को कलर आता। तो काश्मीरी चिली पाउडर ऐड करने के बाद अभी ऐड करते हैं मस्टर्ड ऑयल। मस्टर्ड ऑयल में क्या होता है, इसका जो सारा जो फ्लेवर है वो सही से पकड़ेगा मटन में ऑयल डालने से। अभी हम लोग ऐड करते हैं जिंजर गार्लिक पेस्ट। इन सारे मसाला को अभी हम मिला देते हैं, कुछ इस तरह से आप लोगों को मिला देना है। दोस्तों ये एकदम देसी स्टाइल रेसिपी है, आराम से बन जाता है, कोई दिक्कत नहीं होता है। हम आज इसको कुकर में बनाएंगे। ये देखिए दोस्तों, मैं एक स्पेशल मसाला का इस्तेमाल किया हूँ। ज़्यादा खड़े मसाला मैं ऐड नहीं किया, थोड़ा सा लौंग, तेज़ पत्ता और सिनेमन स्टिक और ग्रीन कार्डमम आप लोग देख पा रहे होंगे। इसको मैं इस इसमें कूट लेता हूँ इस पत्थर में। ये देखिए दोस्तों, ये आराम से इस तरह से बन जाते हैं। आप थोड़ी देर इसे अगर कूटोगे तो ऐसे ही हो जाएगा, ज़्यादा फाइन पेस्ट नहीं होगा, ऐसे दरदरा रहेगा। तो मेरे को यही दरदरा ही चाहिए। तो इसके लिए मैं जो ingredient का यूज़ किया हूँ मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। ओनियन स्लाइस, छः से सात ओनियन स्लाइस लिया था। जिंजर गार्लिक में से काट के रखा हूँ जिसे मैं पेस्ट करने वाला हूँ। ओनियन स्लाइस और ग्रीन चिली स्लाइस। तो देखिए दोस्तों, अब चलते हैं अगले वीडियो की तरफ। हम मैं कुकर ले लिया हूँ, कुकर में ऐड कर रहा हूँ मस्टर्ड ऑयल। ये देखिए दोस्तों, ऑयल को थोड़ा गर्म होने देना है। अब हम लोग इसमें ऐड करेंगे होल जीरा। जीरा ऐड करने के बाद ऐड करेंगे green chilli slice. Green chilli का सारा फ्लेवर ऑयल में आने देना है दोस्तों, बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है। अब ग्रीन चिली होने के बाद अब ऐड करते हैं ओनियन स्लाइस। ओनियन स्लाइस डाल के अब हम इसे सही से मिला देंगे दोस्तों। मैं ज़्यादा ऑयल का इस्तेमाल किया हूँ क्योंकि अपना जो ओनियन है इस ऑयल में बराबर भुन जाना चाहिए। देखिए दोस्तों, ओनियन को गलाने के लिए मैं ऐड कर रहा हूँ सॉल्ट। ये देखिए दोस्तों, अपना ओनियन ओनियन को बीच बीच में चलाते रहना है दोस्तों, ओनियन को नीचे लगने नहीं देना। जैसे कि मैं बोला, मैं इसमें ज़्यादा ऑयल का इस्तेमाल किया हूँ, इसके लिए ओनियन लगेगा भी नहीं। देखिए दोस्तों, अपना ओनियन एकदम रेडी हो चुका है, ब्राउन हो चुका है। अब हम इसमें ऐड करेंगे जिंजर गार्लिक पेस्ट। जो जिंजर गार्लिक पेस्ट में लिया था उसको ऐड करना है दोस्तों। जिंजर गार्लिक पेस्ट को ऐड करने के बाद इसे हम सही से पकाते हैं दोस्तों। जिंजर गार्लिक में जितना भी रॉ फ्लेवर होता है ना, उन सारे फ्लेवर को जाने देना है। और एक बात याद रखना दोस्तों, जो जिंजर गार्लिक होता है उसमें आप लोगों को ज़्यादा गार्लिक लेना है और कम जिंजर लेना है, जो इसका टेस्ट है एकदम बढ़िया आएगा दोस्तों। ये देखिए दोस्तों, जिंजर गार्लिक पेस्ट को भूनते रहना है, जैसे कि मैं बोला बीच बीच में भूनते रहना है। तो अपना जिंजर गार्लिक पेस्ट रेडी हो चुका है। अब हम लोग ऐड करते हैं टमाटो स्लाइस। टमाटो स्लाइस डाल के इसे भी हम सही से भूनते हैं। टमाटो पूरा अपना ग्रेवी में मेल्ट हो जाना चाहिए दोस्तों। आप लोग देख पा रहे होंगे अपना ग्रेवी एकदम प्रॉपर ग्रेवी बन चुका है। ये देखिए दोस्तों, जब इस तरह का ग्रेवी अपना बन के रेडी हो जाए तब हम लोग ऐड करेंगे मसाला। मसाला में मैं लिया हूँ रेड चिली पाउडर और अभी ऐड करते हैं हल्दी पाउडर और अभी ऐड करते हैं गरम मसाला और अभी ऐड करते हैं जीरा पाउडर और अभी ऐड करते हैं धनिया पाउडर, अभी ऐड करते हैं सॉल्ट। तो दोस्तों इन सारे मसाला को डाल के अब हम सही से भून लेंगे। मसाला का जितना भी रॉ फ्लेवर है उसे जाने देना है सही से। ध्यान रखना दोस्तों, नीचे लगने नहीं देना है, आप लोगों को बीच बीच में चलाते रहना है। ये देखिए दोस्तों अपना मसाला भुन चुका है, बराबर प्रॉपर तरीके से भुन चुका है, जितना भी ऑयल है सारा ऊपर आ चुका है। अभी हम लोग ऐड करेंगे गरम मसाला, जो खड़े मसाला को हम कूट के लिए थे ना दाना दाना करके, उसको हम ऐड करते हैं। इसी स्टेज पे ऐड करना दोस्तों, इसी स्टेज पे ऐड करने पे क्या फ़ायदा है कि जितना भी खड़े मसाला का फ्लेवर है वो सारा अपना ऑयल और मसाले में आ जाएगा। अभी अपना गरम मसाला को डाल के इसे सही से भूनते हैं दोस्तों। अपना जो ग्रेवी है एकदम प्रॉपर रेडी हो चुका है, आप लोग देख पा रहे होंगे वीडियो में, एकदम प्रॉपर ग्रेवी अपना बन के रेडी हो चुका है। अभी हम लोग ऐड करते हैं मटन। मटन ऐड करके अब हम इसे पकाएंगे, सही से पकाएंगे मटन को। जैसे कि मैं बोला इसमें हम कुकर में बना रहे, कुकर में ज़्यादा पकाने की मेहनत नहीं रहेगा दोस्तों। हम लोग इसे थर्टी से फोर्टी परसेंट तक पका लेंगे मटन को। पका के अब हम इसे सीटी मार लेंगे, चार से पाँच सीटी मार लेना दोस्तों। चार से पाँच सीटी में आपका मटन एकदम रेडी हो जाएगा। ये देखिए दोस्तों मटन को अब हम मसाले के साथ मिलाते हैं सही से। इंतज़ार करना जब तक मटन में से पानी ना निकले। मटन में से पानी निकलेगा तो मटन का सारा जो टेस्ट है, फ्लेवर है वो बाहर आएगा, आपका ग्रेवी में आएगा। देखिए दोस्तों धीरे धीरे मटन में से पानी निकलना शुरू हो रहा है। इसे और पकाते हम, जैसे कि मैं बोला इसे चलाते रहना है मटन को। तो दोस्तों ये जो रेसिपी है एकदम सिंपल सा रेसिपी है जो मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ आज। तो आप लोग अगर मटन हंडी में या तो डिश में बना रहे हो तो आप लोग इसमें पकाने के लिए अगर आप लोगों को दिक्कत हो रहा है तो आप उसमें पपैया ऐड कर सकते हो। पपीता में जल्दी पक जाता है मटन। जो जैसे कि हम कुकर में बना रहे तो पकने की कोई टेंशन नहीं है अपने को। सीटी मारे तो ये पक जाएगा, बराबर गल जाएगा। ये देखिए दोस्तों मैं इसमें ऐड कर रहा हूँ आलू। जैसे कि मैं बोला देसी स्टाइल में हम बना रहे तो मैं इसमें आलू ऐड कर रहा हूँ, आप लोग चाहे तो स्किप कर सकते हो। ये देखिए दोस्तों इस तरह का जब मटन अपना बराबर कुक हो जाए और जो पानी है मटन से छोड़ने लग जाए, पानी सारा आप लोगों को दिख रहा होगा वीडियो में, जैसे इस तरह से पानी आ जाए तो अभी हम लोग इसमें ऐड करेंगे पानी। ये देखिए दोस्तों, पानी ऐड करेंगे। पानी हिसाब से लेना दोस्तों, मटन ज़्यादा पानी नहीं रखना, मटन थोड़ा दिखना चाहिए पानी में। अब हम इसे सीटी मारेंगे। आप लोग देख पा रहे होंगे मटन को मैं पूरा पकाया नहीं, थर्टी से फोर्टी परसेंट तक मटन को पकाया हूँ। अब जो पकना है वो कुकर के सीटी में पक जाएगा दोस्तों। ये देखिए दोस्तों, इस तरह से आप लोगों को पानी ऐड करना है। पानी ऐड करके अब हम इसे सीटी मारते हैं। ये देखिए दोस्तों, जैसे कि मैं बोला चार से पाँच सीटी आप लोगों को मारना है कुकर के साथ, तब अपना जो मटन है बन के एकदम रेडी हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों, अपना सीटी हो चुका है। ये देखिए दोस्तों, अब हम इसे निकाल रहे हैं। सीटी होने के बाद आप लोगों को ठंडा होने देना है, सीटी का जो प्रेशर है निकलने देना है। ये देखिए दोस्तों, दिख रहा है ना आप लोगों को, एकदम tasty mutton curry. जितना भी ऑयल है सारा ऊपर आ गया। इसको एक बार सही से मिला देना है। अभी अपना ग्रेवी रेडी नहीं हुआ है दोस्तों, अभी इसमें और कुछ बाकी है। आप लोग देखते रहिए, वीडियो के साथ बने रहिए दोस्तों। ये देखिए दोस्तों, अभी इसे आपको पकाना है और थोड़ी देर पकने के बाद इसका जो ग्रेवी है ना एकदम पतला लग रहा है आप लोगों को। अभी हम लोग इसमें ऐड करते हैं मीट मसाला, कोई कौन सा भी कंपनी का आप लोग यूज़ कर सकते हैं। अभी हम लोग इसमें मीट मसाला ऐड करते हैं। मीट मसाला ऐड करने के बाद आप लोगों को ग्रेवी को टेस्ट करना है। टेस्ट करने के हिसाब से आप लोग सॉल्ट ऐड करना है, आप लोग के हिसाब से सॉल्ट टेस्ट के हिसाब से लेना है दोस्तों। अभी हम लोग ऊपर में ऐड करते हैं खड़े मसाला। खड़े मसाला हम अंदर में भी ऐड किए थे ताकि मसाला में जितना अपना फ्लेवर है वो खींच लेगा ग्रेवी में। और ऊपर में ऐड करने का फ़ायदा ये है, सारा जो ग्रेवी है प्रॉपर गरम मसाला के साथ आप लोगों को और भी बढ़िया फ्लेवर देगा। ये देखिए दोस्तों, अपना mutton curry बनकर रेडी।